आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न दिया है किसी कृष्णिका का ताप जो है 100 डिग्री सेल्सियस से बढ़ करके चार डिग्री सेल्सियस हो जाता है तो उसकी ऊर्जा कितनी गुना होगी? और यहाँ पे चार विकल्प हमें दिया गया है। तो आइए हम लोग इस प्रश्न को हल करते हैं और देखते हैं कि कौन सा विकल्प जो है सही होगा। तो हम लोग जानते हैं कि जो स्टेफन का नियम होता है, इसके अनुसार जो विकिरित ऊर्जा होती है ई, यह समानुपाती हो जाता है ताप की घात चार के। अब अगर हम लोग यहाँ से देखें तो हमें समीकरण प्राप्त हो जाएगा। पहले की जो विकिरित ऊर्जा है बटे यहाँ पे दूसरे की जो विकिरित ऊर्जा होगी जिसके संगत हमें यहाँ पे ताप दिया गया है, ये हो जाएगा टी वन बटे टी टू और फिर पूरे के घात में हो जाएगा चार। अब हम लोग इस समीकरण में मान रखेंगे और इसको हल करेंगे। तो देखिए हमें ताप टी वन और टी टू का मान जो है डिग्री सेल्सियस में दिया गया है, इसको हम लोग केल्विन में परिवर्तित करके रखेंगे। तो हमारे पास यहाँ पे हो जाएगा ई वन बटे ई टू बराबर हमारे पास यहाँ पे हो जाएगा ताप टी वन को अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो ये कितना हो जाएगा सौ डिग्री सेल्सियस है, दो सौ तिहत्तर हम लोग इस पे जोड़ेंगे तो ये हमारे पास कितना हो जाएगा, अगर हम लोग देखेंगे तो यह मान केल्विन में परिवर्तित हो जाएगा। फिर बटे में हमारे पास हो जाएगा चार सौ तिहत्तर, फिर यहाँ में हम लोग दो सौ तिहत्तर से जोड़ देंगे तो यह पूरा मान केल्विन में परिवर्तित हो जाएगा और पूरे की घात में चार आ जाएगा। अब हम लोग इसको आगे हल करेंगे तो देखिए हमारे पास यहाँ पे हो जाएगा सौ जोड़ने पे ये हो जाएगा तीन सौ तिहत्तर केल्विन बटे हमारे पास यहाँ पे जो मान है वह हो जाएगा सात सौ छियालीस केल्विन और फिर पूरे की घात में हो जाएगा चार। अब अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो ये जो है एक बार में और ये दो बार में कट जाएँगे, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे ई वन बटे ई टू का जो मान है वह एक बटे दो की घात चार के रूप में आ जाएगा और हम लोग इसको आगे हल करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे एक का चार बार हम लोग गुणा करेंगे या एक की घात चार करेंगे तो यह एक हो जाएगा, दो की घात चार करेंगे तो यह हमें सोलह प्राप्त होगा। अब हम लोग यहाँ पे इसको देखें तो हमें ई टू का जो मान चाहिए, ठीक है, तो ई टू का मान चाहिए इसलिए हम लोग इसको इधर और इसको इधर पक्षांतर करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे ई टू बराबर कितना हो जाएगा, पहले की ऊर्जा का यह सोलह गुना हो जाएगा। अब इसके अनुसार हम लोग अपने विकल्प में आएँगे। विकल्प ए हमें दिया गया है दो गुना, तो ये तो गलत है। बी सोलह गुना बिल्कुल सही होगा। आठ सी आठ गुना तो ये गलत हो जाएगा। डी इक्यासी गुना ये भी गलत है, अर्थात सही उत्तर जो है हमारा बी विकल्प होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज़्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।